हे वाईटीबीएस की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों YTBHARAT channel पर आज हम बात करने वाले हैं साउथ ईस्ट एशिया की सबसे बड़ी होटल एग्रीगेटर कंपनी के बारे में, जिसका नाम आपने सुना ही होगा। मैं बात कर रहा हूं OYO की, जिसे आप लोग OYO Rooms के नाम से भी जानते हैं। कुछ सवाल थे आप लोगों के, जैसे OYO क्या आज भी ट्रेवल पैकेजेस प्रोवाइड करता है, और इसके साथ साथ मैं आपको आज के वीडियो में बताने जा रहा हूं कौन सा ऐसा ट्रेंड है जो OYO ने मार्केट में सेट किया, बहुत सक्सेसफुली अब ये चल रहा है, बहुत सारी अदर कंपनीज इसे फॉलो कर रही हैं और इंडिया में जो हमारे इन हिल स्टेशंस पे रहने वाले गांव वाले थे या जिनके अपने घर थे, उनके लिए ट्रेंड कितना फायदेमंद साबित हो रहा है वो इस दिसंबर जनवरी जैसे सीजन में देखने में आया। ऐसी बहुत सारे इंफॉर्मेटिव और नॉलेज वाले फैक्ट्स मैं आज आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूं। तो आइए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में, बहुत ही बहुत ही अच्छा कंटेंट आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं। चलिए दोस्तों, तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और मैं आपको OYO के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं कि क्या अभी भी OYO होटल के साथ साथ ट्रैवल पैकेजेस प्रोवाइड कर रही है कि नहीं कर रही है। दोस्तों आपकी स्क्रीन पर OYO Rooms की वेबसाइट ओपन है। पहले इस वेबसाइट पर ऑप्शन आता था पैकेजेस बुक करवाने के लिए, एक लिंक आता था, लेकिन मैं इस पूरी वेबसाइट पर आपको सर्च करके दिखा रहा हूं, OYO पैकेजेस बुक करवाने का ऑप्शन कहीं पर भी नहीं है, सिंगल प्लेस पर भी नहीं है। ये OYO की कैटेगरीज हैं जो टाइप्स ऑफ होटल हैं, टाउन हाउस, सिल्वर की, OYO होम्स, लेकिन कहीं भी पैकेज बुक करवाने का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। पहले OYO rooms, OYO total holidays के नाम से पैकेज बुक करवाने की फैसिलिटी प्रोवाइड करती थी क्लाइंट्स को, लेकिन वो अब बंद कर दिया गया है और अब आप सिर्फ OYO को एज अ होटल एग्रीगेटर के रूप में इससे होटल की बुकिंग करवा सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि OYO ने जो एक ट्रेंड स्टार्ट किया OYO home stays, OYO homes के नाम से, वो अब मार्केट में काफी अच्छा बूम कर चुका है। बहुत ये इंडिया की इकोनॉमी के लिए भी बेटर है और जो हिल स्टेशंस पे जो हमारे लोकल लोग जिनका रेजिडेंस है वहां पर अपना, उनके लिए भी बहुत बेनिफिशियरी साबित हुआ है। इसके साथ साथ ट्रैवलर्स के लिए भी अच्छा है कि उनको घर से बाहर घर जैसा माहौल मिल जाता है।
आइए आपको OYO के एक पेज पर लेकर के बता रहे हैं कि OYO होम्स के पीछे उसका क्या मकसद था। Be it a vacation near a beach or a villa in an exotic islands, a savvy studio apartment or a trek through the hills of Kasauli, OYO Home seeks to find you a home away from home. OYO का फंडा आपको एक ऐसा Experience होगा, घर से निकल करके घर जैसा माहौल मिलेगा इन एवरी लोकेशन पर। इंडिया की हर लोकेशन पर OYO होम्स आपको प्रोवाइड करेगा घर जैसा माहौल, घर से दूर। OYO का क्या मकसद है इसके पीछे, वो आपको OYO की साइट पर देखने को मिलेगा। OYO home are specially design to give you a unique and distinctive accommodation experience. Each one is built in a way that corresponds to its beautiful surroundings and comes along with the same level of services, amenities, comfort and convenience that is assured by OYO managed hotels. जैसे आपको OYO होटल्स में सर्विसेज मिलती हैं, वैसे ही आपको OYO होम्स में मिलेगी। If you are someone who wants to stay at a cozy home like residence at an affordable price, then OYO Home provide just the right option for you. घर से निकल करके अगर आप घर जैसा कंफर्ट चाहते हैं तो OYO होम्स ही आपके लिए बेहतर ऑप्शन है। They are completely private homes हैं, पूरी तरह से लोगों के अपने खुद के घर हैं। That are offer high quality amenities मिलेंगी आपको, सर्विसेज और सराउंडिंग्स, चारों तरफ का माहौल बहुत ही बढ़िया होगा। And are managed by the OYO teams के द्वारा ये मैनेज की जाती हैं। OYO में आपको OYO होम्स के थ्रू विलास से लेके अपार्टमेंट, होम स्टे से लेके कॉटेजेस, स्टूडियो से लेकर के कंट्री हाउसेस, सब कुछ मिलेगा। Be it a vacation with friends, families और enters solo trip. This vacations get a memorable experience at OYO Homes and come back with thousand of stories to tell. ये सारी रेंजेस आपको मिलती हैं और रहने के बाद आपके पास बहुत सारी बातें होंगी OYO होम्स और उसके बारे में करने के लिए। तो उम्मीद करता हूं OYO के बारे में जो आप जानकारी लेना चाहते थे वो आपको मिल गई होंगी। Latest trend OYO home, OYO home stays और इसी पर अब चलते हुए और होटल्स की चेन और जो ट्रैवल एजेंट्स हैं वो भी इसको फॉलो कर रहे हैं, सबको बेनिफिट मिल रहा है। मिलते हैं YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।